नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Study 4 WIN में। और आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं बाल विकास एवं शिक्षण शास्त्र के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को। हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस पेपर से क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे, देखेंगे कि किस तरीके के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो मैंने आज यहाँ पर आपका एक प्रैक्टिस सेट लिया है जिसमें 30 प्रश्न, जैसा कि आप जानते हैं कि जो 150 प्रश्नों की श्रृंखला होती है उसमें 30 प्रश्न आपके बाल विकास एवं शिक्षण शास्त्र के आते हैं। तो उन्हीं 30 प्रश्नों को हम आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं हम आज के इस वीडियो का डिस्कशन।
ये आपका भाग एक है, ये आपका प्रैक्टिस सेट है और काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ने मुझको ये बोला कि मैम आप प्रैक्टिस सेट सॉल्व करवाइए ताकि हम लोगों का और अच्छे से रिवीजन हो सके और हम लोग और अच्छे से तैयारी कर सकें। तो उसी के क्रम में मैंने ये आपका प्रैक्टिस सेट लिया है जिसका ये फर्स्ट पार्ट है। तो देखिए, देखते हैं इसका पहला क्वेश्चन क्या है। सीखने की वह अवधि, थोड़ा और इसको बड़ा करते हैं ताकि आप लोगों को अच्छे से दिखाई दे। तो सीखने की वह अवधि जब सीखने की प्रक्रिया में कोई उन्नति नहीं होती है वह क्या कहलाती है? तो सीखने की जो अवधि होती है, ठीक है, जिसमें सीखने की प्रक्रिया में कोई उन्नति ना हो, तो उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम कहते हैं सीखने का पठार। ठीक है, सीखने का पठार कहा जाता है कि जब कोई बालक कुछ सीखे लेकिन सीखने में कोई भी किसी भी तरीके की उन्नति ना हो तो उसको कहा जाता है सीखने का पठार। जब एक रुकाव, एक ठहराव आ जाता है तो वो सीखने का पठार कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सामान्य संयुक्त कोशिका में गुणसूत्रों के जोड़े होते हैं। तो आप सभी को इस प्रश्न का उत्तर बहुत अच्छे से पता होगा कि सामान्य एवं संयुक्त कोशिका जो होती है उसमें 23 जोड़े गुणसूत्र होते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, बुद्धि लब्धि निकालने का सूत्र क्या है? तो बुद्धि लब्धि निकालने का जो सूत्र है आपका वह है आपका मानसिक आयु बटे वास्तविक आयु गुणा 100। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर 4 इसी सीरीज का, क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? तो क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत का प्रतिपादन स्किनर ने किया, बी एफ स्किनर। अब आप लोगों को कमेंट सेक्शन में जाकर ये बताना है कि जो स्किनर थे यानी कि बी एफ स्किनर थे वो कहाँ के मनोवैज्ञानिक थे, कहाँ के निवासी थे, ठीक है, आपको बताना है। तो देखते हैं कितने लोग सही जवाब इसका दे पाते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, सीखने में प्रयास व भूल के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया?
तो सीखने का जो प्रयास एवं भूल का सिद्धांत है, प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत है,
वो है थॉर्नडाइक का। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कोहलर निम्न में से किससे संबंधित हैं? तो क्वेश्चन नंबर 6 का आंसर होगा कोहलर ने अधिगम का सिद्धांत दिया है। ठीक है, कोहलर ने जो सिद्धांत दिया है वो अधिगम या सीखने का सिद्धांत है, जिसे हम सूझ के सिद्धांत के नाम से जानते हैं। कोहलर का सूझ का सिद्धांत, ठीक। अगला क्वेश्चन है आपका, बुद्धि के तरल क्रिस्टलीय प्रतिमान के प्रतिपादक कौन थे? तो बुद्धि के तरल क्रिस्टलीय प्रतिमान के प्रतिपादक कैटल थे। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके Tet एग्जाम में भी ये आया था। तो बुद्धि के तरल क्रिस्टलीय प्रतिमान के प्रतिपादक कैटल। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा अधिगम के पठार का कारण नहीं है? तो इसका आपका आंसर हो जाएगा विद्यालय का असहयोग। यह अधिगम के पठार का कारण नहीं है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि विद्यालय किसी स्टूडेंट को उतना ज़्यादा सहयोग नहीं कर पाता, फिर भी बच्चा निरंतर सीखता रहता है। तो ये अधिगम के पठार का कारण नहीं है। बढ़ेंगे हम अपने इसी सेट के अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर नाइन। कहाँ यार, ये रहा। शिक्षण हेतु मानसिक उद्वेलन प्रतिमान का प्रयोग निम्न में से किसके सुधार हेतु किया जाता है? तो शिक्षण हेतु मानसिक उद्वेलन प्रतिमान का प्रयोग समस्या समाधान के लिए किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, अधिगम अनुभव प्रशिक्षण के परिणाम स्वरूप व्यवहार में परिवर्तन है, यह कथन किसके द्वारा दिया गया है? तो इसका आंसर होगा आपका गेट्स व अन्य, ये गेट्स व अन्य के द्वारा दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, गोलमैन निम्न में से किससे संबंधित है? जो गोलमैन है, जो गोलमैन का सिद्धांत दिया गया है वो किससे संबंधित है? तो गोलमैन जो है वो आपके सामान्य बुद्धि के सिद्धांत से संबंधित है। गोलमैन निम्न में से किससे संबंधित है? तो ये संवेगात्मक बुद्धि जो आपकी आती है उससे संबंधित है, ठीक है। तो संवेगात्मक बुद्धि से संबंधित है। गोलमैन निम्न में से किससे संबंधित है? संवेगात्मक बुद्धि से संबंधित है। अगला है आपका स्टेनफोर्ड विनय परीक्षण मापन करता है। स्टेनफोर्ड विनय परीक्षण मापन करता है, किस चीज का मापन करता है? तो ये करता है बुद्धि का, ठीक है, क्योंकि स्टेनफोर्ड विनय परीक्षण जो आपका है वो किस चीज का मापन करता है? बुद्धि का मापन करता है। अगला है, निम्न में से कौन शेष से भिन्न है?
तो जो आपका ड्राइव रिडक्शन सिद्धांत है वो इन तीनों सिद्धांतों से अलग है, भिन्न है। अगला है अंतर्मुखी व्यक्तित्व एवं बहिर्मुखी व्यक्तित्व का वर्गीकरण किसने किया है? तो अंतर्मुखी और बहिर्मुखी व्यक्तित्व के बारे में बताया है युंग ने। ठीक है भाई, कॉल वाले बड़ा परेशान करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है आपका, निम्न में से कौन से इससे भिन्न है? ड्राइव रिडक्शन सिद्धांत, अंतर्मुखी बहिर्मुखी, युंग।
अगला क्वेश्चन है, संज्ञानात्मक संप्राप्ति का न्यूनतम स्तर है। संज्ञानात्मक संप्राप्ति का न्यूनतम स्तर है।
है तो वो है ज्ञान। ठीक, अगला क्वेश्चन है आपका, बच्चों में सामाजिक विकास को प्रभावित करने वाले कारक हैं। तो सामाजिक परिवेशजन्य सिद्धांत या सामाजिक परिवेशजन्य तत्व जो होते हैं वो बच्चों को प्रभावित करने वाले कारक होते हैं। अगला है, एक बालक जो साइकिल चलाना जानता है मोटर बाइक चलाना सीख रहा है, तो ये उदाहरण किसका हो जाएगा? तो ये उदाहरण हो जाएगा ऊर्ध्व अधिगम अंतरण का। ठीक है, ये मैंने जब आपका अधिगम करवाया था, लर्निंग चैप्टर कंप्लीट करवाया है, वहाँ पर मैंने आपको जब अधिगम के प्रकार बताए हैं वहाँ पर मैंने आपको क्षैतिज, ऊर्ध्व, द्विपार्श्विक इन सब के बारे में बताया है। Psychology की प्लेलिस्ट में जाकर आप लर्निंग का जब देखेंगे तो वहाँ आपको ये वीडियो मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18, निम्न में से कौन सा शारीरिक विकास का एक प्रमुख नियम है? तो शारीरिक विकास का प्रमुख नियम है आपका द्रुतगामी विकास का नियम। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा विकास का सिद्धांत नहीं है? तो अनुकूलित प्रत्यावर्तन का सिद्धांत जो है वो विकास का सिद्धांत नहीं है। विकास के परिणाम स्वरूप नवीन विशेषताएं और नवीन योग्यताएं प्रकट होती हैं, यह कथन किसने दिया है? तो यह कथन आपका गैसेल ने दिया है। अगला क्वेश्चन है, मूल प्रवृत्तियों को चौदह प्रकार से किसने वर्गीकृत किया है? तो मूल प्रवृत्तियों को मैकडूगल ने चौदह प्रकार से वर्गीकृत किया है। अगला क्वेश्चन है आपका, किसी दूसरी वस्तु की अपेक्षा एक वस्तु पर चेतना का केंद्रीकरण अवधान है, यह किसका कथन है? तो यह कथन है रॉस का। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा सीखने के मुख्य नियमों में शामिल नहीं है? तो जो आपका बहु अनुक्रिया का नियम है यह शामिल नहीं है, बाकी तीनों आपके सीखने के मुख्य नियम हैं।
क्वेश्चन नंबर चौबीस है, बारह वर्ष से सोलह वर्ष के बच्चों के लिए हिंदी में डॉक्टर एस जलोटा ने कौन सा परीक्षण प्रतिपादित किया है? तो वो है साधारण मानसिक योग्यता परीक्षण डॉक्टर एस जलोटा द्वारा दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा युग्म सही नहीं है? तो सीखने का जो नियम है वो हल ने दिया है, समप्र सिद्धांत ये सही नहीं है, बाकी आपके सभी जोड़े सही हैं। अगला क्वेश्चन है, ग्रंथियों के आधार पर व्यक्तित्व के विभिन्न प्रकारों की चर्चा किसने की है? तो ये की है क्रेशमर ने। ठीक, अगला है आपका, बुद्धि के द्विकारक सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया है? तो बुद्धि का द्विकारक सिद्धांत स्पीयरमैन ने दिया है। द्विकारक भी स्पीयरमैन ने दिया है और त्रिकारक भी स्पीयरमैन ने दिया है। अगला क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, निम्न में से किनका नाम सृजन शास्त्र के पिता से जुड़ा है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा गाल्टन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सृजनात्मकता मौलिक परिणामों को अभिव्यक्त करने की मानसिक प्रक्रिया है, यह कथन किसका है? तो यह कथन है क्रो एवं क्रो का। और इस सीरीज का आपका लास्ट क्वेश्चन है, विद्रोह की भावना की प्रवृत्ति निम्न में से किस अवस्था से संबंधित है? तो ये है आपकी मध्य किशोरावस्था से संबंधित। इस अवस्था में बालक विद्रोह की भावना से प्रेरित रहता है। तो फ्रेंड्स, ये थे आप लोगों के लिए एक प्रैक्टिस पेपर के एक पार्ट के तीस इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। साथ ही साथ अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल मत जाइए। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। अगर आप मुझे फॉलो करना चाहते हैं तो आप मुझे किसी भी सोशल साइट पे फॉलो कर सकते हैं। हर सोशल साइट की लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई है। और अगर आपको नोट्स लेने हैं तो ये रहा हमारा व्हाट्सएप नंबर nine four nine six three six nine three five six. इस नंबर पे कांटेक्ट करके
आप हमसे नोट्स ले सकते हैं। तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में एक और अच्छे से टॉपिक के साथ, करवाऊंगी आपके प्रैक्टिस सेट कंटिन्यू। तब तक के लिए
नमस्कार।